స்కెర, నెపాల ాఉం లూకుల మె యాసుబ్దరజ దలే ష్యచ్ర్చ్రం నిపాల ఉంల్ స్రలే స్రలోੈ. chapter पड़ी सकेगा सौ। यो बंदा अगारी को क्लास मा हमी ले chapter 14, seasons और थाथ बिविन्यरी तुहर का बारे मां पड़े का थियों। आज़ को क्लास मा हमी chapter 15, the earth और थाथ हमरो प्रिथिवे का बारे मां पड़ने सौ। The earth is our common house inhabited by all type of organisms. हमी बसने planet को नाम और थो। Human beings संगे यो planet मां हरे किसीम का plants, animals सबय को बसने गर सन। It is predicted that the earth was originated 4.5 billion years ago. 4.5 billion years ago हमरो earth originate भाय का थियो। अब ओ earth originate भाय देखी नहीं, earth sun को वरी परे revolve गरे कारे को सह। हमरो earth लाई outer space पर टाहर नहीं हो बने, अली राउंड देखी नहीं तरहा खास मा, earth perfectly round चाई चाही नहीं East र वेस्ट मा अली किती लाम चो छा र नौर्च र साउत मा अली किती सान हो छा ते भार यो earth को शेप लाई हमी गोईड पनी भनने गर्षा। यो औरंज शेप खाल को सामरो earth तरह बोलनलाई साजी लोगोस पने र हामी earth को शेप लाई round नहीं भनने गर्षा। इस डायमेटर अक्रोस इस्ट वेस्ट इस्ट वेस्ट इस्ट वेस्ट पनेट इस्ट र नौर्च र शाउत है। अनी the earth is the only planet in which humans, animals and plants live. अर्थ मा मात्रे human, animal, plant इस्ता अर्यानिजम अरु बसने गर्षन. इस था देगे थेओरी अरू छान की यो यूनिवर्स मा अरूपनी प्लानेट हो लान जहां लिविंग स्पीसीज पाईलेन हामी एलियान मनने गर चाहू है तर अईले समा फिक्र्स चाही ना अईले समा चाही तेस थो हुमन, प्लांट, आनिमल सप्पाई को लागी पस्न मिलने रामरो इन्वार्मेंट भागो प्लानेट अर्थ मात्रे हो बनिन्छ अनि और को कुराई अर्थ अब 4.5 बिलियोन इयर्स अकाड़ी ओरिजिनेट भाएको अब मानचे अरू पन किते थी बेले ओरिजिनेट भाएका हो लांता है नन, मानचे अरू तेरे तेरे पच्छी मात्रे ओरिजिनेट भाएका होन जब अर्थ पईला 4.5 billion years ago बने को थियो नी वे ठूलो स्टार फुटे र सानो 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 प्लानेट हरू बने का थिये अरू प्लानेट संगे अर्थ बनी बने को थियो चुरू मा, और त एक दमे तात्यों थीओ तेरे तेरे बर्सा पची तमे мало millions बर्सा पची और कूल बायर, अली के थी अर्च तात्यों बड़ Sciences होना थाली और थेस पची माथ त्रे बल्ल्ला प्लानस स्रू आऊना थाली तिस पची आनिमल्स होंदाई इन्वारुमेंट रामर बनना थालियो र तेसको तेरे पची evolution पची बल्ला human चरू आउना थालिका उन अब human, animal र प्लांट रू बसन को लागी उन्यारो तेलविंग और्गानिजम भए उन्यारो बाचन का लागी त्यो suitable environment चे का सता त्यो suitable environment अर्थ माई चा लीथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर र अट्मोस्फियर को फॉर्म माँ इदी अर्थ माँ लीथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर, अट्मोस्फियर र र नावए देका भए यो human, animal, plant र रू बाचनाई सकते ना थे लीथोस्फियर भणेको यो green land को एरिया, हाइड्रोस्फियर भणेको यो नीलो water को एरिया र एट्मोस्फियर भणेको यो earth र वाटर दू बेला वरी परी सराउंड गरने एर को एरिया उन्छा तियो एरियालाई एट्मोस्फियर भणेंच ते भणेर लीथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर र एट्मोस्फियर भणेको कारण लेने अब यो earth लीथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर, एट्मोस्फियर में डिवाइडभ़एको ता छौत भणेँ तर हमी लाए उन्यार को बाहरे मा खासे दे रहे ता था चैनान ता तर आजको चाप्टर मा हमी लीथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर र एट्मोस्फियर लाई अल जुन यहां थे हो, यु एरिया लांड हो, ये डिफ्रेंट कॉंटिनेंस अरू होने गर्शन, तिस ते यो ब्लू एरिया वाटर को हो, अब लांड र वाटर इस अरी छुट्टी एक आता छन, तियो ग्रीन कलर को एरिया जसला हामी लांड भन जो, तिसको और को नाम लिथो स् बन गर्शुआँ, जुन व लिए कूल स, सेला वसन को लागी स्वीटे बल Onu तियो पार्टला हामी वानड हो,ored हो नाम ले भन्दै ठाक ही मुनिको पार्ट जुन एक दम्मा ए ने तातो ने ने गर्शं又 राद मैंटल हो रो थियू बन्दा पनी मुनिको पार्ट जु चिय notor ह डेरेने तातो च आमी बस से एक क्रस्ट, तिस पची को मैंटल रा तिस पची का कोर हरू हरू पनी दुईपार्ट माँ डिवाइड़ च आउटर रा इनर कोर इस्ते हमी बस ने यो जुन क्रस्ट च यो क्रस्ट को लांड पार्ट लाएँ ने लिथोस्फियर बने च आइजो स् पानी, लिथोस्फेयर उने को लैंड लैंड 1 बाई 4th पाइट अर्त मातं रहिए है भने, water ले 3 बाई 4th पाइट अर्त अर्थ ओक्यॉपाई करेको तो इस वाने, चा़ भाग मार्त बाणी हो तो सीस्पेय एक भाग मात dolzeug लैंड हून अरा बाकी भाग सपपे पानी उन्छा, भनी पछी, लैंड पानी भन्दा कम छा, भनेर आमी बुझना सक्षूं। अब लीथोस्फियर भनेको लैंड को सर्फेस हो भनेर तब बुझ्यूं। और क्योट अब बुझनु पर नेको राखी हो भन्दा नी, हर एक लीथोस्फियर को सर्फेस सेम चाहिना। अब आमी अम्रे कांशी मा पनी एर ना सक्षों। आम्रो कांशी पनी हिमाल, पहार तौराय में डिवाइड बाएको सानी। तिस था ही वर्ल्ड को हर एक लांड को पाइड पनी प्लेन, हिल, वाली, मौंटन इस थे पार्ट में डिवाइड बाएकांशन। अब आम्रो तौराय जास्तो, जो एकदम फ्लाट हुन्सा, जहांचे राम्रे टी फार्मिग गरना मिल्सा, इस थो तौराय एस थो फ्लाट लाइड इसला हमी प्लेन महन सूं। तो तर आई comes under this category. A place with considerable height is called mountain. जो लैंड भन्दा अली माथी रेज़ भाय कहुंचा नी, फ्लाट, प्लेन न भाय को, तर अली किती माथी उठेको. तिस्तो लैंड लैं, हमी माउंटें भनने गर्सों. The mountains are of different heights. अनी त्यों माउंटें, तिस्ता माउंटें, जो श्लाइचे snow ले ढाकेका हुंचा, तिसला हमी Himalaya भनने गर्सों. अब यो हिरों माई, हमी आईर न सक्षों. यो पाट hills हो, अब जुन यो hills लाई snow ले ढाकेका हुंचा नी, यो पाट mountain हो. तिसला हमी Himalaya अपनी भनने गरिंचा. The place surrounded by mountains is known as valleys. यो लैंड उन्छा, तो लैंड को वरी परी, यो लैंड लाई हमी वैली बनने गर्सों. जस्ते काटमांडू, भगतपूर, लालिदपूर, यो सपे वैली का एक्जाम्पल हुं. काटमांडू, भगतपूर, लालिदपूर योड़ा स्पेस मां शन, रा वरी परी माउंटेन ले ढाके का शन, ते भर यो पाटला हमी वैली बनने गर्सों. सम प्लेसे हाव प्लेन अरियाज, और बिग माउंटेंस अन हिमालयाज इन अधर प्लेसे. यो लिथोस्फेर मां, कुने-कुने प्लेस मांचे एकदमें प्लेन अरियाज हुने गर्छन, एकदमें फरा, किलो, अनि फूद अरिया हुने गर्छन, भने कुने-कुने प्लेस मांचे एकदमें रेज भईका एरिया, ओएग तमें साखुरा साखुरा और हैरी चडण परने उकाली ओराली भयाइक चाँगरों ने गर्षन इसते जुन पार्ट लान्ड हो तो पार्ट ला लिथोस्फियर भनेंच रा लिथोस्फियर सब्देर सेम होद एनन अब जाउं हाइड्रोस्फियर तेरा The part of water on the earth is called hydrosphere. भर्कर हमीले भन्यों Land को पार्ट ले लिढो स्वेर बनिन्गा और अर्ष को तिस्तोपार्ट जहाँ पानी पायने गरसा त्यों पार्ट ले हमीं हैईडो स्वेर बनिगर सौं Hydrosphere consists of river, river, lake, pond, watershed, ocean इस्ता धेरे धेरे पार्टस्फेर का तिर इस आर दे एर दे सोर्सस अवाटर रांद शर्फेस तो अब यह एर होई लेक, रिवर, पोंड, वाटरशेड, ओसन इस्ता पार्ट अड़ुछ नि इन यह अड़ुचा इए और्थ को सर्फेस मा पाईने गरी निछ due to very cold climate in the Himalaya, a large part of water is frozen there अब ये सपपे पानी अडू, सार्फिस मा पाइन सा बनडा मेले बुझे हुआई अब अली माथी तीर जाऊँआई, Himalaya region, माम्र माउंटेन एरिया, Himal तीर हिमाल माचे की होंसा बंदाखेरी, पानी फ्रोजन भाय कोंसा, जौमे कोंसा किनेकी एकदमे देले चीस होंसा, जो त्यो वाटर आइस मा अगणवर्ट भायों, हमिले मैटर पादा पड़े का थे हुझे, तो सारी हीट होटाई दियो भाने, मतलब हमिले पानी एकदमे कूल गरे हुझे, तो पानी सॉलिड माचेंज होंसा, इस आइस, ते वेर एकदमे जाड़ो भाय को ठाव माँ वाटर फ्रोजन भाय कोंसा, अब और को कुरा भाने को, हाइड्रोस्यर चे एकदमे धरे इंपोर्टन सा, कुन प्रोसेस मा, वाटर साइकल को प्रोसेस मा, आमिले पाड़े का थे उनी पहली पनी वाटर साइकल भाने को कौस्तो हो भाने र, वाटर साइकल भाने को, वाटर कुने पनी सॉर्फेस का वाटर अरू, जस्तियो रिवर, लेक, पोंड, वाटरशेड, इस ता वाटर पॉइंट मा पोगे रह उनियरू बादल बन्ख़न एके थाम मा जम्मा भएर जब त्यो बादल पनी अहली माथी माथी जादे गर्शने तब त्यो बादल कूल उन्छ रह कूल भएर वाटर ड्रोपलेट्स फॉर्म होने गर्शन रते water droplets, अब water droplets ता भारी हुँँँछ, एर ले थामना सक्दाई ना, तेवर रते water droplets पानी खोसने गर्चान, इसरी ने, हाइड्रोस्फियर चाई, water cycle मा एकदमे धरे इंपोर्टन चा, हमरो पानी पारे पच्छी ने, औरू plants, animals पानी healthy हुणा सक्षान, और अरू धरे environment के activities हु आमीले बखर भन्यू, water cycle को process, पहला evaporate हुँँछ, evaporate भाय परछी बादल मा चेंज हुँँछ, और बादल अली माथी माथी पुग्या पची condense हुणा थाल्च, और फेरी पानी पारना थाल्च, यो पारे को पानी कहले काई, mountains हर मा जम्मा उना गर्च, और ते आ फ्रोजन ह पानी पानी पनी बिस्तायारी घाम लागे पची पगले दे जान सा वेरा फेरी वाटर रिसोर्सस मा जम्मा उना थाल्च, यही प्रोस्स वाटर साइकल हो, तो वाटर, snow, and water vapor are different forms of water, water liquid form भायो, snow solid form भायो, water vapor gas form भायो, तर अजस्तों भाय पनी यो सपही hydrosphere के पाथ हुँछ Of these various forms, snow and vapor are called water above the ground. नियरू ground मा उदेनन, कीता, snow, mountain को, peak मा उन्छ, vapor, हावा मा उडिरोय का उन्छ, ते बर इस्ता लाई, हमी, इस्ता, sources लाई, हमी, water above the ground भानने गर्शुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ Water of the spring, well, इस्ता लाई, हमी, underground water भान्छुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ लास्ट लेयर, एट्मोसफियर, एट्मोसफियर भने को हमेरे जुन फीर ने सां सुन्छा नी हमेले फेर ने हवा क्यों फेर ने हवा पनी एट्मोसफियर के पार्ट हो The surface of the earth is surrounded by layer of air which is called atmosphere हम्रो surface लाई याम्रो अर्थ को सर्फेस भायो यो अर्थ को सर्फेस लाई इता पटी एसरी एर ले धाके कोंचा यो layer of air लाई हम्रो अट्मोस्फियर बनने गर सौं Air contains different type of gases, water vapor, smoke, dust particles यो सब्पई यस्ता जुन पार्टिकल अरुछान नी इनेरो अट्मोस्फियर मां गारा जम्माँ उँछन हम्रो अट्मोस्फियर मानेको simply बुष नुबरदा हम्रो जुन इंवार्यमेंट मां हावा प्रेजेंट हूंचानी ते ही नए atmosphere हो तर अत्मोस्फियर तेती मात्रे चे होय नाई सिंपली बुजदा खेरी मां त्रक्लेटि भनना सकीन सह, तरहए एटमोस्फएर चे एक तम्हे माति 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 समा पयली एको सह, हमेडों वरी परिजुन लेयरूं सह, त्योर लेयरला हमेडी चोपो स्फ़ेर भणोrizized सहू. और ओजोन लेयर हम्रे लागी एकदमे धरे इंपोर्टन उल्छा स्टाटोस्फेयर मा जोन ओजोन लेयर पाईन छा नी यो ओजोन लेयर ले UV रेज लाए छेकने गर छा और UV रेज लाए छेके रहने Sunlight को राम्रो फ्वाम मतरे अम्रोर मा पुक न सक्षा UV rays बानेको Ultraviolet rays Sunlight बाट आम्रो लागी Sunlight एकदमें इंपोर्टेंट सह बन रामले अस्तिकी क्लास मां बुज़ी सक्यों वीट एनर्जी परदा तरह यो Sunlight बाट जुन Sun बाट आयको light उन्छा तो यो सपपे light आम्रो लागी राम्रो ने उन्छा बनने चाहिना कुने कुने हमफुल रेस उन्छान बास ते Ultraviolet rays यो Ozone ले ले तो Ultraviolet rays ले अब्जोब गर सह राम्रो अम्रो अम्रो Sunlight मात रही हम्रो लागी आए हम्रो बोडी सम्मा आईपुक सह तरह बाएर अट्मोस्फियर इस वेरी इंपोर्टेंट फॉर्वाइवल पर और यूमन सर्वाइवल, अनिमल सर्वाइबल, प्लान सर्वाइबल पर दो सर्वाइवल अफ लिविंग बिंग्स अट्मोस्फियर इक्दमे धरी इंपोर्टेंट सह अब हम्रो अट्मोस्फियर मा पायने मेजर यांसे निर्ण, कार्बन डाज़, ऑक्षिजन बनने layer मैं ऊड़ँचा ozone लेयर पनी stratosphere मैं सा aerospace पनी stratosphere मैं ऊड़ँचा ऑननी पच्छी stratosphere is a very important layer ते स्ते mesosphere, thermosphere, exosphere इस अपपआ को आफ्ने importance सा ते हमी पच्छी को खलास मा गारा पौटने साँ atmosphere extends more than 1600 km यो atmosphere यहाँ देखी माथी सम्मा तमाइ तेरे माथी माथी समा एक्सेंड भाइक होंचा, 1600 किलोमेटर समा, यह अट्मोस्फेर ले हम रोग अर्थ ले प्रोटेक करने गर्षा, जती जती हाइट इंक्रीज हुदाई जान्छा, यह अट्मोस्फेर को जुन हावा प्रेजेंट उन्छा, तियो पनी घड़दे घड़दे जान्छा, ती वरता हमी लाई अली के थी हाइट बड़दे बड़दे गवएपची सांस्फेर न गार होंचा, किने की हावा कम हो दे जान्छा, का भाई गार एट्मोस्फेर एज़ए फट्मोस्पेर एज हमी लाई अली आज लिए लिखोषफिर, हाइडोस्फिर और एट्मोस्पेर का बारे मा पड़िघाउं और उनियोंडोहाँ लागी कीना इंपॉर्टेंच ź का लागी कीना इंपॉर्टेंच उनु pursuit